Morning all of you. आज का अपना टॉपिक है thermal runaway. तो देखो thermal runaway, तो thermal runaway को समझने से पहले अपन transistor के ब्लॉक डायग्राम के बारे में स्टडी करेंगे, उसके बाद thermal runaway को कंप्लीट एक्सप्लेन करेंगे। तो देखो अपने पास ये transistor का ब्लॉक डायग्राम अपन ने ड्रॉ कर दिया। ये जो है N है, ये P और ये N है, तो ये अपना NPN transistor हो गया। तो transistor में अपने को पता है तीन टर्मिनल होते हैं, इमीटर टर्मिनल, बेस टर्मिनल और कलेक्टर टर्मिनल। अब transistor में दो PN junction होती है, एक PN junction ये PN junction है, इस PN junction को अपन इमीटर बेस या इमीटर जंक्शन भी बोलते हैं। ये PN junction है, इसको कलेक्टर बेस PN junction या कलेक्टर जंक्शन भी बोलते हैं। ये कलेक्टर जंक्शन होगी, यानी transistor में दो PN junction हो गई। अब इस जंक्शन को इनपुट जंक्शन, इसको आउटपुट जंक्शन भी बोलते हैं। अपन ब्लॉक डायग्राम के बारे में अपने को पता है सबसे ज्यादा जो डोपिंग होती है वो इमीटर की होती है, उसके बाद कलेक्टर की होती है, उसके बाद बेस की होती है। अगर अपन एरिया वाइज देखा जाए तो सबसे ज्यादा एरिया जो है कलेक्टर रीजन का होता है, उसके बाद इमीटर का, उसके बाद बेस का होता है। यानी बेस जो होता है लाइटली डोप्ड और थिन लेयर होती है। तो अपना जो बेसिक जो टॉपिक है वो है thermal runaway. तो अपन thermal runaway के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखो जब भी अपन transistor को कनेक्ट करते हैं, तो जब transistor को एम्पलीफायर में यूज लेते हैं तो इनपुट जंक्शन फॉरवर्ड बायस पे, आउटपुट जंक्शन रिवर्स बायस पे होती है। transistor जो है एक्टिव रीजन में वर्क करता है, तो अपन यहाँ पे केवल जो है आउटपुट जंक्शन यूज में ले रहे हैं, तो आउटपुट जंक्शन को ही कनेक्ट करके दिखा रहे हैं। तो आउटपुट जंक्शन जो है रिवर्स बायस पे, रिवर्स बायस का मतलब N को अपन पॉजिटिव से और P को क्या करेंगे, नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे। तो अपन नेगेटिव और पॉजिटिव ये कनेक्ट कर दिया। आउटपुट में जो करंट फ्लो होती है वो होती है कलेक्टर करंट। तो कलेक्टर करंट होगी IC equals to beta IB plus 1 plus beta ICO। तो यहाँ पे देखो इस इक्वेशन में ये कलेक्टर करंट होगी, IB base current होगी, ICO जो है लीकेज करंट कहलाती है ये, ठीक है। अब अपन ने क्या किया, देखो अपन जब इस सर्किट में जब ये जो कलेक्टर करंट IC है ये कलेक्टर जंक्शन से फ्लो होती है, तो कलेक्टर जंक्शन पे हीट की फॉर्म में एनर्जी रिलीज करेगी। एनर्जी रिलीज करेगी, इसका मतलब कलेक्टर जंक्शन पर टेम्परेचर बढ़ेगा। कलेक्टर जंक्शन पर जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक हो जाएंगे, जिससे number of minority charge carrier यानी अल्पसंख्यक आवेश वाहकों की संख्या बढ़ जाएगी। अपने को पता है जो लीकेज करंट होती है वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण फ्लो होगी। यानी देखो क्या हुआ, जब कलेक्टर करंट फ्लो हुआ, टेम्परेचर बढ़ गया जंक्शन पर, टेम्परेचर बढ़ गया, number of minority charge carrier increase हो गए, जिसके कारण जो है लीकेज करंट ये इंक्रीज हो जाएगी। तो लीकेज करंट इंक्रीज होगी तो क्या हो गया, कलेक्टर करंट भी इंक्रीज हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, अपना कलेक्टर करंट इंक्रीज होगी। अब इंक्रीज हुई कलेक्टर करंट फिर से कलेक्टर जंक्शन पर जाएगी, तो कलेक्टर जंक्शन पर जाएगी, तो ये प्रोसेस जो है बार बार रिपीट होता जाएगा, जिसके कारण कलेक्टर करंट में बहुत ज्यादा परिवर्तन आएगा। जब कलेक्टर करंट चेंज होगी तो क्यू पॉइंट क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। तो अपना मेन पॉइंट यही था कि क्यू पॉइंट किन किन कारणों से शिफ्ट होता है। तो एक अपन ने बताया था टेम्परेचर डिपेंडेंट कलेक्टर करंट। अब देखो बार बार ये करंट फ्लो हो रही है, यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ रहा है। जब जंक्शन पर, कलेक्टर जंक्शन पर जो टेम्परेचर है वो एक मैक्सिमम टेम्परेचर से ज्यादा हो जाएगा, यानी यहाँ पे जो उत्पन्न हीट है वो एक लिमिट जो मैक्सिमम हीट है उससे ज्यादा हो जाएगा, तो ये transistor बर्न आउट हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं thermal runaway. ओके।